अध्याय 20 ुगरार में इब्राहिम इब्राहिम वहां से नेगेव प्रदेश की ओर बढ़ा और कादेश और सूर के बीच में बस गया बाद में वह गरार में रहने लगा इब्राहिम अपनी पत्नी सारा के विशय में कहा करता था कि वह मेरी बहन है गरार के राजा अभी मेलेक ने सारा को बुलवा कर अपने पास रख लिया इस पर इश्वर ने रात में अभी मेलेक को स्वप्न में दर्शन दिये और कहा देखो तुम ने इस स्थ्रीता अपहरन किया इसलिए तुम मर जाओगे क्योंकि वो किसी की पतनी है अभी मेलेक का अब तक उससे संसर्ग नहीं हुआ था इसलिए उसने कहा प्रभू क्या तुम निर्दोश मनुश्यों का बिनाश करेगा क्या उसने खुद मुझ से नहीं कहा था कि वो उसकी बहन है और वो भी बोली थी कि वो मेरा भाई है मैंने यह कार्य निर्मल हिर्दय और निश्पाप हाथों से किया है तब इश्वर ने स्वप्न दर्शन में उससे कहा हाँ मैं जानता हूँ कि तुमने यह कार्य निर्मल हिर्दय और निश्पाप हाथों से किया और मैंने ही तुम्हें अपने विरुत पाप करने से बचाया है इसी लिए मैंने तुम को उसका सपर्ष तक नहीं करने दिया अब उस बुरुष की पत्नी को उसे लोटाओ क्योंकि वो एक नभी है वो तुम्हारे लिए प्राठना करेगा और तुम जीवित रहोगे यदि तुम उसे नहीं लोटाओगे तो जान लो कि तुम्हारी और तुम्हारे सगे संबंधियों की मृत्यों हो जाएगी अभी मेलेक ने बड़े सबेरे उठकर अपने सब नौकरों को बुलाया और उनसे ये सब बाते कहीं इस पर वे सब बहुत डर गए फिर अभी मेलेक ने इबराहिम को बुलवा कर उससे कहा ये तुमने हमारे साथ क्या किया मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था कि तुमने मुझे और मेरे राज जी को इतने महान पाप का भागी बनाया तुमने मेरे साथ ऐसा किया है जैसा कभी नहीं किया जाना चाहिए था फिर अभी मेलेक ने इबराहिम से पूछा तुमने किस इरादे से ऐसा किया इबराहिम ने उत्तर दिया मैंने सोचा था कि यहां कोई भी ईश्वर प्रशद्धा नहीं रखता इसलिए लोग मेरी पत्मी के कारण मुझे मार डालेंगे इसके अतिरिक वह सचमुच मेरी बहन है वो मेरे पिदा की पुत्री है पर मेरी माता की नहीं है और वो मेरी पत्मी बन गई और जब ईश्वर की प्रेरना से मुझे भ्रमन करना पड़ा तो मैंने उससे कहा कि तुम मुझे पर यह कृपा करना कि हम जहां कहीं भी जाएं तो मेरे विशय में कहना कि यह मेरा भाई है इस पर अभी मेलेक ने इबराहिम को भेडें और बैल दास और दासियां भेट की और उसे उसकी पत्नी सारा को भी लोटा दिया अभी मेलेक ने कहा देखो मेरा देश तुम्हारे सामने है तुम जहां चाहो रह सकते हो उसने सारा से कहा देखो मैं तुम्हारे भाई को इसलिए एक हजार चांदी के सिक्के देता हूँ कि तुम्हारे साथ जो अन्याय किया गया है उसका तुम्हारे सब संबंधियों की द्रश्टी में प्राइश्चित हो और तुम सबों की द्रिश्टी में निर्दोश प्रमानित हो सब लोगों के सामने तुम्हारा न्याय किया गया है इसके बाद इब्राहिम ने इश्वर से प्रार्थना की और इश्वर ने अभी मेलेक उसकी पत्नी तथा उसकी दासियों को स्वस्ट कर दिया जिससे फिर उनको भी संताने होने लगी क्योंकि प्रभु ने इब्राहिम की पत्नी सारा के कारण अभी मेलेक के घर की सब स्त्रियों को बंध्या बना दिया था